नमस्कार। आपने आलोक धन्वा की कविता पतंग अभी तक पढ़ी होगी। आज हम उसका भावार्थ पढ़ेंगे और जैसे कि कल कुछ उसकी भावभूमि मैंने आपको भेजी भी थी और उसके बाद आज हम उसका पूरा भावार्थ पढ़ने वाले हैं। ध्यान से सुनिएगा। पतंग वास्तव में आलोक धन्वा की तीन हिस्सों में फैली हुई एक लंबी कविता है, परंतु जो आपकी आरोह पुस्तक है उसमें उसका तीसरा भाग ही पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। इस कविता में जो शब्द आया है पतंग, वास्तव में बहुत सी बातों का प्रतीक है। वह कल्पना, उत्साह, उड़ान, उमंग और विकास का प्रतीक बनकर कविता में नए अर्थ रचता है। बिंबों और प्रतीक विधान से भी यह कविता काफ़ी समृद्ध है। बिंबों की बात मैंने इलेवेंथ में भी आपसे की थी। बच्चे यहाँ पर गिरते उठते संभलते हुए संसार की मुसीबतों का सामना करते और जीवन जीने की तैयारी में बिल्कुल मुस्तैद हैं। तो आइए जीवन राग से भरी ऐसी अद्भुत कविता जो आपने पढ़ी उसके बारे में बात करते हैं। शुरुआत में कवि अपनी रचना का आरंभ करते हुए कहते हैं कि बरसात का मौसम विदा हो गया। जिस समय सबसे तेज वर्षा हुआ करती है वह भाद्रपद माह भी अब बीत चुका है। एक नई सुबह आ पहुँची है, लालिमा से युक्त यह कोमल सुबह खरगोश की आँखों जैसी लाल दिखाई देती है। खरगोश स्वयं भी कोमलता का प्रतीक है। वर्षा ऋतु के जाते ही शरद ऋतु आ पहुँची है। तुलसीदास जी ने भी कहा है, वर्षा बीती शरद ऋतु आई, यानी वर्षा के जाने के बाद शरद ऋतु आएगी, आती है। और ऐसा प्रतीत होता है जैसे वह अपनी यात्रा के दौरान समय और अवरोधों के बहुत से पुलों को पार करने के बाद आई है। इसलिए कवि ने कितना सुंदर चित्र वहाँ पर खींचा, दृश्य बिंब है ये, समझने की कोशिश कीजिए। जब शरद ऋतु आ रही है, दृश्य बिंब के माध्यम से शरद आया पुलों को पार करते हुए। बरसात के दिनों में बादलों के छाए रहने से जो धूप नरम हुआ करती थी वह अब ज्यादा प्रखर और चमकदार हो चली है। कवि इस बिंब को प्रस्तुत करने के लिए उसकी तुलना चमकीली साइकिल से कर रहे हैं। चमकीली धूप है क्योंकि, समझ जाओ आप, मानो कोई बच्चा अपनी नई रंग बिरंगी चमकदार साइकिल लेकर आ रहा है, घंटी बजाते हुए आ रहा है जोर जोर से, घंटी बजाते हुए जोर जोर से, ध्वनि बिंब कानों पे आ रही है ना घंटी साइकिल की।
शरद ऋतु पतंग उड़ाने वाले बच्चों को अपने पास बुलाने के लिए इशारा कर रही है। यानी वह संकेत कर रही है कि वह सुहाना मौसम आ गया है, जब बच्चे पतंगें उड़ा सकते हैं। उसने आसमान को भी इतना कोमल बना दिया है, अर्थात बच्चों के अनुकूल वातावरण बना दिया, ताकि बच्चों की पतंगें वहाँ अधिक से अधिक ऊंचाई तक जा सकें। यहाँ कविता यह कहना चाहती है कि शरद ऋतु ने ऐसा परिवेश बना दिया है, ऐसा वातावरण निर्मित कर दिया है, जिसमें बच्चों के मन की उड़ान को, उनके विचारों को, उनकी भावनाओं को एक ज़्यादा सहज और मुक्त स्थान मिल सके। बच्चों के तो मन ही उन्मुक्त हैं भाई। पतंग यहाँ पर इन्हीं सब बातों का प्रतीक है। कवि की आकांक्षा है कि बच्चों को उनके अनुकूल ऐसा वातावरण हासिल हो, जिसमें उनकी उमंगें, आनंद और सब कुछ उन्हें मिले, उत्साह उनका ज़िंदा रहे। बच्चों का मन अत्यंत नरम होता है। उन्हें किसी तरह की ठेस न लगे, बाधाएँ उनका रास्ता न रोकें। कवि जब कहते हैं कि सबसे हल्की और रंगीन चीज़, सबसे पतला कागज़, इस पर ध्यान दीजिएगा इस शब्दों पे। कवि जब कहते हैं कि सबसे हल्की और रंगीन चीज़, सबसे।